गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स क्या हम ये मान के चलें कि बॉलीवुड के अंदर माफियागिरी इतना ज़्यादा हावी है कि हर दिन कुछ न कुछ वहाँ पे घटनाएँ होते रहती है और जो छोटे शहरों से जो कलाकार आ रहे हैं, जो अपने आप को एस्टेब्लिश कर रहे हैं, उनके साथ किस परिस्थिति में किस प्रकार से टॉर्चर हो रहा है, ये सारी चीज़ें हमने देखा सुशांत सिंह राजपूत मामले में। और सुशांत सिंह राजपूत मामला एक बड़ा ही गवाह बना है बॉलीवुड के लिए कि वहाँ पे कैसे छोटे शहर के कलाकारों, उभरते हुए कलाकारों के साथ वहाँ पे टॉर्चर किया जाता है और वहाँ के जो स्थापित यानी कि जो एस्टेब्लिश जो कलाकार हैं पहले से, वो लोग बिल्कुल ही दुर्व्यवहार करते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, सिद्धार्थ शुक्ला की निधन हुआ, उसमें ये बातें आई हैं कि उनके हार्ट अटैक से निधन हुआ है और रात को उन्होंने कुछ दवाई खाया था, उसके बाद से वो अटैक आया और उसके बाद उनका निधन आ गया। इस ये सारी बातें आ, उनके फैमिली की तरफ से कही जा रही है और फैमिली का ये भी कहना है कि इस मामले में कोई भी शक की कोई गुंजाइश नहीं है, तो कृपया इस मामले में आप लोग कोई भी ऐसी बातें ना करें, शक की गुंजाइश शक पैदा ना करें, कंट्रोवर्सी क्रिएट ना करें। ये सारी बातें उनके फैमिली का कहना है। चलिए ठीक है, मान लेते हैं, हमें कोई इसमें आ, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु कई बार जब हम ये सोचते हैं तो हमें ये लगता है कि पहले सुशांत सिंह राजपूत और अब सिद्धार्थ शुक्ला। दूसरी बात मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, कल से मैं गौर कर रहा हूं कि जब सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई तो कोई भी बड़े सेलिब्रिटी ने किसी ने जुबान तक नहीं खोला, किसी ने कुछ नहीं बोला, एक शब्द किसी के पास नहीं था और न ही उनके अंतिम संस्कार में किसी ने आने की अपनी एक हिकमत करी, किसी ने कुछ नहीं बोला, एक दो लोगों को छोड़ करके। परंतु सिद्धार्थ शुक्ला में सारे लोग तुरंत ही सामने आ गए, चाहे शाहरुख खान हो, चाहे सलमान खान हो, चाहे कितने बड़े बड़े नामों में लगातार देख रहा हूं। मैं ये आरोप नहीं लगा रहा हूं कि आप सिद्धार्थ शुक्ला में क्यों आए, मैं दुखी मैं भी हूं कि सिद्धार्थ शुक्ला जैसे एक कलाकार इस दुनिया में अब नहीं रहे, लेकिन ये जो बॉलीवुड के कुछ गंदे लोग हैं जो कि पार्टीशन करते हैं, जो कि ये देखते हैं किसमें क्या बोलना है और किसमें नहीं बोलना है, ये बातें, जबकि सुशांत सिंह राजपूत की बहुत ही दर्दनाक मौत हुई थी और सुशांत सिंह राजपूत के बारे में आज भी हम लोग ये सोच करके रूह कांप जाती है कि किस प्रकार से सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हुई है। सिद्धार्थ शुक्ला का जाना असमय बहुत ही दुखद है और मैं तो देखिए, मैं कई बार बोल चुका हूं कि मैं टीवी वगैरह से बहुत कम कनेक्ट रहता हूं फिल्म फिल्मी दुनिया से, परंतु मैंने देखा कि किस प्रकार से हर जगह पूरे देश में ये चर्चा चल रही है, यानी कि सिद्धार्थ शुक्ला काफ़ी पॉपुलर व्यक्ति थे और उनके साथ सिर्फ 40 साल की उम्र में उन्होंने जो स्ट्रगल कर करके अपना एक कैरियर बनाया, वो सारा कुछ चौपट हो गया, सारा कुछ खत्म हो गया। इसके पीछे का राज क्या है ये अभी पता नहीं है, परंतु परिवार का जो कहना है यही है कि वो हार्ट अटैक से उनका निधन हुआ है और इस मामले में कोई भी कुछ कंट्रोवर्सी क्रिएट ना करे। चलिए, परिवार सब सर्वोपरि है और परिवार की बात हम मानते हुए ये ये अनुमान लगाने की बिल्कुल कोशिश नहीं करते हैं कि इसके पीछे की स्टोरी क्या है और हुआ क्या हुआ, परंतु ये बॉलीवुड में जिस तरीके से ऐसी घटनाएं हो रही है ये बहुत ही दुखद है और इस दुख की घड़ी में मैं हमेशा परिवार के साथ हूँ, चाहे वो सुशांत सिंह राजपूत का परिवार हो, चाहे वो Siddharthshukla का परिवार हो, दोनों मेरे लिए बराबर हैं और मैं हमेशा अपनी श्रद्धांजलि इन्हें अर्पित करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।